वैसे तो पांच राज्यों के नतीजे कल यानी कि दस मार्च को आने वाले हैं, लेकिन हर किसी की नजरें यूपी के परिणामों पर लगी हुई हैं। कयासों के इस दौर में जहां हर कोई योगी सरकार की वापसी की बात कर रहा है, तो कुछ सर्वे ऐसे भी सामने आ रहे हैं जिनसे akhilesh yadav की उम्मीदों को जिंदा करने का काम किया गया है। आपको यहां बताते चलें कि सिर्फ देशबंधु के एग्जिट पोल में ये कहा गया था कि समाजवादी पार्टी की सरकार यूपी में बनने वाली है, तो वहीं अब एक और सर्वे में राज्य की सत्ता की चाबी akhilesh yadav को मिलने का दावा किया गया है। दरअसल the politics dot in के सर्वे की माने तो राज्य में इस बार akhilesh yadav सरकार बनाने में कामयाब हो जाएंगे। इस सर्वे के मुताबिक समाजवादी पार्टी को लगभग दो सौ अड़तीस के आसपास की सीटें मिलती नजर आ रही हैं। अगर बात बीजेपी की करें तो इस सर्वे में भाजपा को एक सौ पचास के लगभग सीटें मिलने का अनुमान लगाया गया है। इसके अलावा सर्वे में बसपा को छह और कांग्रेस को महज एक सीट मिलने का आंकड़ा पेश किया गया। इस सर्वे का अनुमान है कि साल दो हज़ार सत्रह के मुकाबले भाजपा का वोट शेयर काफी हद तक घट जाएगा। साल दो हज़ार सत्रह में भाजपा को तकरीबन चालीस प्रतिशत वोट मिले थे, जो कि इस बार घटकर महज बत्तीस फीसदी रह जाने वाले हैं। वहीं सपा का वोट शेयर इस बार बढ़कर इकतालीस प्रतिशत तक पहुंचने वाला है। खैर, अब कल यानी कि दस मार्च को तस्वीर पूरी तरह से साफ हो जाएगी कि यूपी की सत्ता की चाबी आखिर किसके हाथ आएगी। तमाम और खबरों की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।